इसके पर में कुछ क्योंस भी किये थे आज अपर इसकर्ज करेंगे सब्टरेक्शन ओफ थ्री और फॉर डिजिट नमबर के सब्टरेक्शन जी कहें विदाउं ट्री ग्रूपिंग वाले तो फर्स्ट क्योशन लेखे फर्स्ट एक्जामपल लेखे यह और फोर हुर हुर हुर्ण डेट सेव्नुट फैटेट इन अटिट रियम 264 seats have already been occupied, how many seats are still taken? एक auditorium में 475 seats है, ठीक है? जिसमें से 264 seats पर तो अल्रेडी कबजा हो चुका है तो बताइए अब कितनी seats बची हैं, तो अपने को क्या करना पड़ेगा? 475 में 264 को सब्ट्रेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है? तो यह देखिए, 475 में 264 को सब्ट्रेक्ट करेंगे वन्स की डिजिट कुन सी है? 5, सब्ट्रेक्ट 4, 10 की डिजिट कुन सी है? 7, सब्ट्रेक्ट 6 और 100 की डिजिट कुन सी है? 4, सब्ट्रेक्ट 2 ओके? अब देखिए, सबसे पहले तो अपन, वन्स की जो डिजिट है, उसका सब्ट्रेक्शन करेंगे 5 ones subtraction 4 ones is equal to 5 ones में 4 ones को subtract करना है 1, 2, 3, 4 5 ones में कितने ones subtract करने है 4 1, 2, 3, 4 यह 4 subtract कर दिया अब कितने बच गे 1, 1 तो यहाँ पे write कर देंगे 1, 1 second देखिए 10th digit को subtract करेंगे 7 tenths subtract 6 tenths is equal to 7 tenths count कीज़े finger पे 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 7 tenths में कितने tenths subtract करने है 6 tenths 1, 2, 3, 4 5, 6 6 tenths subtract हो गए अब अपने पास कितने बचे 1 tenths तो यहाँ write करेंगे 1 tenths अब next 400 में 200 को subtract करना है 1, 2, 3, 4 यह 400 है इसमें कितने hundred subtract करने है 200 1, 2 अब कितने बच गए 1, 2 200 अपने पास बचे गए तो यहाँ पे write कर दिया आपने 200 तो final answer आए 211 सी जो है वो बची हुई है अब next देखिए exercise 3 सी सबसे पहले आपन क्या करेंगे 453 में 221 को subtract करेंगे तो 3 1s में 1 1s को subtract करेंगे तो answer क्या आएगा 1, 2, 3 3 में 1 1s subtract कर दिया answer आगया 1, 2 2 1s तो यहाँ पे write कर दिया 2 1s 5 10s में 2 10s को subtract करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 1s में 2 10s को subtract करेंगे 1, 2 2 10s subtract कर दिया अब कितने बच गए 1, 2, 3 3 10s तो यहाँ write करेंगे 3 10s next 400 में 200 को subtract करना है तो 1, 2, 3, 4 400 में कितने 100 subtract करने है 200 1, 2 कितने 100 बच गए 1, 2 200 अपने पास answer आगया ठीक है तो इसका final answer आए आपने पास 230 2 ओके यह तो 3 डिजिट्स है अब अपन करेंगे 4 डिजिट्स के 4 डिजिट्स का यह वाला E वाला question करेंगे ठीक है 3 डिजिट्स का एक मैंने आपको समझा दिया है अब B, C, D आपको खुद को करने है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6, 1 सब्ट्रेक्ट कर दिया अब बताइए कितने बच गए 1, 2 2 अपने पास बच गए है 4 टेंस में 2 टेंस को सब्ट्रेक्ट करना है So, 1, 2, 3, 4 4 टेंस में कितने टेंस सब्ट्रेक्ट करने है 2 टेंस So, 1, 2 अब कितने बच गए 1, 2 2 टेंस बच गए यहाँ पे राइट कर देंगे 2 600 में 500 को सब्ट्रेक्ट करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6 600 में कितने 100 सब्ट्रेक्ट करने है 500 तो यहां राइट करेंगे अपन वन हंड्रेड 5000 में 1000 को सब्ट्रेक्ट करना है 5000 में कितने 1000 सब्ट्रेक्ट करने है 1000 तो 1000 सब्ट्रेक्ट कर दी यहां राइट करेंगे अपन 4 1000 अब क्योशन नमबर F और G आपको कुद को करने है ठीक है अब नेक्ट रेकिए राइट इन कॉलम्स एड्ट सब्ट्रेक्ट्चन दर फोलो में यह जो सब्ट्रेक्ट्चन दिये हुए है इनको कॉलम बनाके अपने को सब्ट्रेक्ट करना है तो चलो ओपन कॉलम्स बना राइट इनको सब्ट्रेक्ट करते है Patient A और B अपने को solve करना है तो 1,2,3 3 डिजिट्स है तो आपने को कॉलम्स कितनी मेनानी है Without regrouping वाले है तो 3 कॉलम्स बनानी है ठीक है without regrouping वाले हैं तो 3 column बनानी है 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 यह 3 column बना लिए अपने यह मैंने 3 column बनाई अब यहाँ पर write करेंगे 1, 10, 100 ठीक है? 1, 10, 100 अब 1, 10, 100 की digits को write करेंगे 1s की digit क्या है? 8 और 6 8 and 6 10 की digit क्या है? 5 and 2 5 and 2 100 की digit क्या है? 9 and 6 9 and 6 अब इनका subtraction करेंगे So 8 1s में 8 1s में 6 1s को subtract करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 1s में कितने subtract करने है? 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 1s subtract किये अंसर क्या आया? 1, 2 2 1s अंसर आ गया Next देखिए 5 10s में 2 10s को subtract करना है 1, 2, 3, 4, 5 5 10s में कितने 10s subtract करने है? 2 10s 1, 2, कितने बच गये हैं? 1, 2, 3 3 10s बच गये हैं Next देखिए 900 में 600 को subtract करना है Okay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 900 में कितने 100 subtract करने है? 600 1, 2, 3, 4, 5, 6 600 subtract की answer कितना आया? 1, 2, 3 300 आंसर आ गया तो इसका final answer क्या है? 3, 3, 3, 2 Next देखिए Question number Question B अब इसमें digit count करेंगे 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 4 digit है Regrouping वाद 4 digit है Without regrouping वाले है तो अपन 4 ही column बनाएंगे टिक है? 1, 2, 3, 4 यह अपने कितनी column बनाई? 4 column बनाई अब 4 column का place right कर दीजिए 1, 10, 100, 1000 अब इनकी digits रावं डाइट कर दीजिए 1s की digit क्या है? 3 subtract 1 3 subtract 1 10 की digit क्या है? 1 subtract 0 100 की digit क्या है? 8 subtract 4 8 subtract 1000 की digit क्या है? 2 subtract 1 2 subtract 1 आप यहाँ पर subtraction करेंगे तो 3 1s में 1 1s कट करेंगे तो answer क्या हैगा? 1, 2, 3 3 में 1 कट की answer आया? 2 1 10 में 0 10 को कट करेंगे answer क्या हैगा? 1 क्योंकि 1 में अपन किसी में डिजिट में जब 0 को subtract करते हैं तो answer क्या आता है? वो ही digit आ जाती है 800 में 400 को subtract करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 में कितने subtract करेंगे? 4 1, 2, 3, 4 4 subtract की answer कितना है? 1, 2, 3, 4 4 answer आ गया 2000 में 1000 को subtract करना है तो answer आ गया 1 ओके? final answer है 1412 1412 ठीक है? तो यह अपने question A और question B solve किया अब आपको question C, question D, question E, F आपको खुद को solve करने है same इसी तरीके से जैसे अभी A और B solve किया है ठीक है? तो question A, question B मैंने solve करवा दिया है question C, D, E, F आपको खुद को solve करने है same इसी तरीके से ओके? तो यह आपका यह आपकी exercise जो complete हुई है it's enough for today's remain topic we will discuss in our next class thank you आपको आपको